स्वागत है आपका एक और नए लेक्चर में। और आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे कि measurement जो होता है टाइम का वो किस तरह से किया जाता है। तो पिछले लेक्चर में हमने जो है आपका मास को measurement करने का तरीका जाना था, आज के इस लेक्चर में हम टाइम को measurement करने का तरीका जानेंगे। तो देखो, टाइम को measurement करने के लिए अभी के लिए तो आपको जो सभी को पता होगा कि हम क्लॉक का यूज़ कर लेते हैं। सिंपली हम देख लेते हैं क्लॉक में कितना टाइम हो रहा है, एक बज रहे हैं, दो बज रहे हैं, इस तरीके से। लेकिन पहले के समय में क्या था, जब क्लॉक वगैरह नहीं थी तो उस समय में हम कैसे measurement करते थे टाइम का, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग आपके लिए होने वाला है। तो पहले के समय में क्या था, जब हमारे पास कोई क्लॉक वगैरह नहीं थी तो हम क्या करते थे, एक जो पूरा दिन होता था जिसे हम वन डे करके बोलते हैं, उसी को हम टाइम का measurement मानते थे या उसका हमने यूनिट माना था। जैसे अभी के लिए आपको पता है जो टाइम का हमने ऐसा यूनिट जो रखा है वो है रखा है सेकंड को, मतलब कि सबसे छोटा जो यूनिट है उसका सेकंड है, एक सेकंड, दो सेकंड, साठ सेकंड, मतलब कि एक मिनट, एक मिनट का जो हमने मतलब क्या कर दिया उसको साठ मिनट कर दिया था, एक घंटा, इस तरीके से हमने अभी के लिए तो सारी चीज़ें कर ली। लेकिन उस समय में क्या था, हमने टाइम का जो यूनिट रखा था वो डे को रखा था, एक डे, दो डे, मतलब तीन दिन हो गए, चार दिन हो गए, इस तरीके से। अब इतना लंबा जो है समय को बांटना या इतनी उसको यूनिट बनाना कि भाई एक दिन दो दिन, ये साइंटिस्ट के लिए या उस समय के जो भी काम करने वाले थे उनके लिए बहुत दिक्कत पैदा करता था। जैसे उन्हें क्या करना हो, एक दिन में कभी उनको जो है एक उसका तिहाई हिस्सा काम करना हो या फिर एक चौथा हिस्सा काम करना हो, तो इस तरीके से उनके लिए बहुत डिफ़िकल्टी होती थी जो टाइम को डिवाइड करने में। तो फिर क्या हुआ कि इन्होंने क्या किया कि एक, एक पूरे दिन को इन्होंने क्या कहा कि हम चौबीस जो है पार्ट में बांट देते हैं, मतलब कि उसमें एक पैर दो पैर इस तरीके से वहाँ पे चौबीस करके इन्होंने पूरे एक दिन को बांट दिया। अब उन चौबीस को उन्होंने कहा कि हम बोलेंगे घंटे करके, भाई साहब जो हो गया आपका क्या एक घंटा हो गया, दो घंटा हो गया, लेकिन फिर भी वहीं पे जो है क्लॉक तो थी नहीं, फिर भी कैसे measurement करते। तो फिर उसकी जो क्या करते थे, उसके लिए वो जो हमारा सन रहता था उसकी मदद लेते थे कि भाई उसमें सन में देख लेते थे वो कि जब जो आपका सूरज रहता था बिल्कुल हमारे टॉप पे जाता था तो बोलते थे भाई पूरी एक पहर हो गई है। फिर वो देखते थे कि वहाँ पे हमारा जो है सन थोड़ा इधर आ गया, दो पहर हो गया, इस तरीके से वो काउंट कर लेते थे। अब देखिए ये तो था उस समय की बात है कि भाई उस समय कैसे क्या होता था और कई सारे तरीके थे। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, डेवलपमेंट आया इसी में, और फिर आगे चल के आपकी पेंडुलम वगैरह को लाया है ना। जैसे आपने देखा होगा कि जो गैलीलियो वगैरह ने एक पेंडुलम क्लॉक बनाई थी, तो वो क्या होती थी, जब इधर से इधर और इधर से इधर जाती थी तो इसके मूवमेंट से एक मैकेनिकल वर्क होता था, और उस मैकेनिकल जो है वर्क के कारण क्या होता था कि हमारी जो घड़ी की सुई वगैरह रहती थी वो हो, काउंट होती थी, मतलब कि वो जो है क्लॉकवाइज घूमती थी जो होता था। तो अब इसके जो है एक इधर जाने से क्या होता था, एक सेकंड के बराबर हम मान लेते थे कि इधर जाएगी तो एक सेकंड लगेगा, फिर इधर जाएगी एक सेकंड लगेगा। इस तरीके से इसके जो है मूवमेंट का कराता था हमें एक सेकंड कराता था। और इसी तरीके से जब क्या होती थी आपकी साठ बार इधर उधर चली जाती थी तो वो एक मिनट कर लेती थी, और यदि वो जो है एक मिनट हो जाती तो वो एक घंटा कर लेती। इस तरीके से हमने क्या कहा था वहाँ पे पेंडुलम का यूज़ करते थे। लेकिन हो क्या रहा था कि पेंडुलम क्या होती थी, किसी भी मेटल वगैरह से बनी होती थी, है ना। तो क्या होता है, हमने अभी पढ़ा है कि यार टेम्परेचर वगैरह के कारण क्या होता है कि इनमें इनलोंगेशन आ जाता है, या फिर बोल सकते हैं इनमें थोड़ी सी लंबाई आ जाती है। मतलब जो हमारा पेंडुलम का जो था वो यदि इतना बड़ा था तो वो क्या होता है, जब समय जैसे जैसे बीतते जाता है तो ये थोड़ी सी क्या होती है, लंबी होती जाती है। और अब आगे चल के आप पढ़ोगे कि हम देखेंगे ऑसिलेशन वगैरह चैप्टर को भी पढ़ेंगे, उसमें हम देखेंगे कि यदि हमारा ये लेंथ बढ़ जाए तो उसका जो टाइम पीरियड होता है ऑसिलेशन करने का वो भी क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। मतलब कि जो एक सेकंड हमारा क्या था, अभी हमने डिफाइन किया था कि जब इधर जाएगी तो वो एक सेकंड था, तो वो एक सेकंड का हो जाता है हमारा कम में हो जाता है। मतलब वो एक सेकंड में क्या करने लगे, दो बार ऐसे ऐसे होने लगे, या फिर वो एक सेकंड में जो है क्या होने लगे, तीन बार होने लगे। इस तरीके से क्या हो रहा था, डिफ़िकल्टी वहाँ पे आ रही थी हमें। तो इसलिए ये तो सही तरीका नहीं था। तो फिर क्या करें, तो उसके लिए फिर एक और आया तरीका आपका, जो कि था आपका क्या, atomic standard of time, जिसमें हमने एटम की मदद लेना शुरू किया और उसमें जो था वो आपका था caesium atom. तो हमने caesium atom को क्या किया, देखिए जरा एनालिसिस किया और हमने ये पाया कि जो caesium atom है उसका जब हम आउटर एटॉमिक जो उसका वो देखते हैं, सेल वगैरह देखते हैं, तो उसमें उसका एक जो एक इलेक्ट्रॉन पाया जाता है तो उसका जो वाइब्रेशन होता है, तो उन्होंने क्या कहा कि जब ये क्या करेगा, अपने क्या करेगा, इतने सारे वाइब्रेशन लेगा, इतने देखिए कितने हैं ये आपके nine one nine two six three one seven seven zero, इतनी नंबरिकल जो वैल्यू में वाइब्रेशन वो ले लेगा, तो उतने उसको हम बोलेंगे कि आपका एक सेकंड करके। तो इन्होंने उस तरीके से एक सेकंड को फिर डिफाइन करना शुरू करा। तो अब इसी को थोड़ा हम पढ़ते हैं, उसके बाद फिर आगे प्रोसीड करेंगे। तो यहाँ पे लिखा भाई कि जो measurement होता है आपका क्या टाइम इंटरवल का, तो उसके लिए हमें क्लॉक की ज़रूरत होती है। और बी नाउ यूज़ जो हम अभी यूज़ करते हैं वो होता है आपका atomic standard of time को, जो कि हमारा बेस्ड होता है एक पीरियोडिक वाइब्रेशन पे। इस पीरियोडिक का मतलब ये होता है कि कोई भी जब एक हमारा क्या होता है, देखते हैं मोशन वगैरह होता है, तो पीरियोडिकली का मतलब होता है कि वो यदि एक डायरेक्शन में हो गया या फिर उसने जो है क्या हुआ, वो अप गया तो वो फिर डाउन आएगा, फिर वो डाउन गया तो वो अप जाएगा। इस तरीके से उसे हम बोलते हैं पीरियोडिकली, मतलब एक के बाद एक निरंतर हो रहा है, उस चीज़ को हम बोलते हैं पीरियोडिक। मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ, डेफिनेशन इसकी बताऊंगा तो फिर आप कंफ्यूज हो गए इसलिए जो मैं भाषा में आपको बता रहा हूँ वो आपको जल्दी ग्रैप्स होगी। इसलिए आप समझिए पीरियोडिक का क्या सेंस है कि कोई भी चीज़ आपका क्या हो एक टाइम इंटरवल में होती है। जैसे कि आपका हमने कहा भाई एक सेकंड में हमने कहा कि ये जो रहेगा इधर जाएगा, फिर दूसरे सेकंड में ये फिर थोड़ा ऊपर आएगा, फिर इधर जाएगा, फिर दूसरे सेकंड में ऐसे जाएगा, फिर दूसरे सेकंड में इस तरीके से। तो ये पूरा का पूरा क्या है एक पीरियोडिक मोशन हो रहा है। और इसको ऑसिलेशन वाले चैप्टर में और अच्छे से आपको समझ आएगा कि यार ये पीरियोडिक वगैरह का क्या सेंस है। अभी तो हम इसको जो है आगे पढ़ाते हैं क्या लिखा आपको। तो जो पीरियोडिक वाइब्रेशन होता है प्रोड्यूस होता है आपका क्या caesium atom में, तो ये जो रहता है क्या this is the basic, uh, basis of the caesium clock का। अब एक हमने क्या किया उस समय में एक सीजियम की क्लॉक बनाई जिसमें मैंने सीजियम वगैरह का यूज़ किया है। अब उसको जो है थोड़ा मैकेनिकल सिस्टम वगैरह का यूज़ करके बनाया था, वो आपको ऐसे मैं समझ नहीं सकता है ना। आप इतना दिमाग में रखिए कि सीजियम की क्लॉक बनाई गई उस समय, और समटाइम जो है इसको हम कहते हैं इसकी एटॉमिक क्लॉक, है ना। अब आगे क्या लिखा है कि used in the national standard, और इसे हमने क्या किया नेशनल स्टैंडर्ड के रूप में यूज़ किया। नेशनल स्टैंडर्ड का मीन क्या होता है कि जैसे कोई भारत में हमारा जो समय चल रहा है तो उसके हिसाब से हम जो अभी भारत में जो समय काउंट कर रहे हैं भैया एक जो है बज गए हैं, दो बज गए हैं, तीन बज गए हैं, तो उस तरीके से हम उसमें क्या देखते थे कि हमारा सीजियम एटॉमिक क्लॉक में कितना सेकेंड हो गया है, उस तरीके से हम हमका नेशनली स्टैंडर्ड उसे बनाया है। अब दूसरा प्रश्न ये भी आता है कि हमने इसको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड क्यों नहीं बनाया। तो भाई स्टैंडर्ड, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड इसलिए नहीं बनाया क्योंकि हम जानते हैं कि हर एक देश में क्या होता है उनका दिन रात अलग होता है। अब जैसे आपने देखा होगा कि यदि हमारे इधर पाँच बज रहे हैं तो उनके उधर मान के चलिए कहीं छः बज रहे होंगे, एक घंटा आगे हो रहा होगा। तो उसका कारण क्या है कि उनके इधर जो है क्या रहता है दिन वगैरह का जो सिस्टम है वहाँ पे अलग अलग होता है। तो उस तरीके से हम इसको स्टैंड, इंटरनेशनल नहीं बना सकते। इसलिए जो है क्या करते हैं जो अपने अपना देश जो होता है वो अपना अपना एक स्टैंडर्ड मान के चल लेते हैं, भाई हमारे इधर पे इतना बज रहा है या हमारे इधर पे ये टाइम होगा, तो अपने हिसाब से उसका स्टैंडर्ड मान के चलते हैं। तो हमारे इधर पे जो आपका क्या है नेशनल स्टैंडर्ड हमने सीजियम में जो क्लॉक है उसको माना हुआ है। और सच स्टैंडर्ड्स आर जो है अवेलेबल होते हैं मैनी लेबोरेटरीज में। और जो आपका सीजियम एटॉमिक क्लॉक है जिसमें जो सेकंड हम काउंट करते हैं, यहाँ पे मैं हाईलाइट करा देता हूँ, तो वो जो हाईलाइट मतलब कि जो होता है सेकंड को हम डिफाइन वगैरह करते हैं, तो वो हम क्या कैसे करते हैं कि जो टाइम हमारा जो वाइब्रेशन करेगा उसमें जो इलेक्ट्रॉन है इतना वाइब्रेशन जब कर लेगा उस टाइम को हम बोलेंगे एक सेकंड। और वहाँ पे क्या लिखा कि vibration of the radiation corresponding to the trans जो है transition between two hyperline levels of the ground state of caesium जो कि वन थ्री थ्री एटम है। अब इसका जो हमारा वन थ्री थ्री लिखा है इसका मतलब क्या है, इसका एटॉमिक मास। अब देखो caesium atom आपके पास कई हो सकते हैं, जैसे कि उसका जो एटॉमिक मास आपका वन थ्री टू हो जाए या फिर वन थ्री फोर हो जाए, तो हमने कौन सा लिया वन थ्री थ्री वाला।
तो जिस वन थ्री थ्री वाले का जो आउटर मोस्ट वाला इलेक्ट्रॉन है वो क्या करे, अपने लेवल्स में क्या कर पाए, ट्रांजिशन करके एक रेडिएशन जो है वो क्या कर पाए, प्रोड्यूस करे, और उसके वाइब्रेशन से हम ये पता कर लें कि उसने इतने जो है क्या कर लिए हैं, एक सेकंड में इतने वाइब्रेशन क्रिएट कर दिए हैं, तो उसको हम बोलेंगे एक सेकंड। सिंपल सी चीज़ है, कोई भी यहाँ पर डिफिकल्टी आपको नहीं गई है। यहाँ पे यदि आपका कोई वर्ड आपको कन्फ्यूजन लग रहा होगा तो वो लग रहा होगा हाइपर फाइन लेवल। इसको यदि मैंने गलती से हाइपर लाइन पढ़ लिया होगा तो माफ़ कर दीजिएगा, मेरी बचपन से आदत है, मैं इसको हाइपर लाइन पढ़ देता हूँ। तो आपको क्या लिखा है यहाँ पे, हाइपर फाइन लेवल्स। अभी हाइपर फाइन लेवल का मतलब ये होता है कि हमने जो है क्या पढ़ा, बोहर का एक एटॉमिक थ्योरी थी, उसमें पढ़ा है कि हर एक के लिए क्या हुए हैं, सेल बटे हुए हैं। तो जब कोई भी इलेक्ट्रॉन क्या करता है, एनर्जी लेके या कुछ भी करके क्या करता है, अपना एक सेल से दूसरे सेल में जाता है, तो वो कुछ ना कुछ रेडिएशन क्रिएट करता है, तो वो यहाँ पे लिखा हुआ है। अब आगे देखिए क्या लिखा है कि जो vibrations of the caesium atom जो होते हैं वो regulate the rate of this caesium atomic जो है clock, just as the vibration of a balance will regulate a an ordinary wrist watch और the vibration of small quartz crystal regulator जो है क्वार्ट्ज रिस्ट वॉच। अब इसका क्या मतलब है, दो दो वर्ड आए हैं आपके लिए, एक आया है क्वार्ट्ज जो है रिस्ट वॉच, एक आया आपका ऑर्डिनरी रिस्ट वॉच, और ये यहाँ पे लिखा हुआ है कि सीजियम एटॉमिक क्लॉक में भी ऐसा ही होता है। ये क्या है, क्या मतलब है इसका, देखिए इसका ये मतलब है कि जो हमारी घड़ियाँ होती हैं, जो हम अपने हथेली पे वगैरह में पहनते हैं, तो उसमें कुछ ना कुछ क्या होते हैं, अंदर पे मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट वगैरह लगे रहते हैं। तो होता क्या है कि एक हमारा क्या रहता है, यहाँ पे जो ऑर्डिनरी रिस्ट वॉच में जो हमारा क्या है, एक व्हील वगैरह लगा रहता है वहाँ पे, एक बैलेंसिंग व्हील। तो उसके क्या होता है, बैलेंसिंग करने के कारण क्या होता है, वहाँ पे एक वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है, और उस वाइब्रेशन से क्या होता है, जो उसमें क्या रहते हैं गियर्स वगैरह लगे रहते हैं बिल्कुल छोटे छोटे, उनमें क्या होता है मूवमेंट स्टार्ट हो जाता है, और उन मूवमेंट के कारण जो हमारा सुई कांटा रहता है, जिसे हम सेकंड वगैरह बोलते हैं, वो क्या होता है रोटेट करना स्टार्ट हो जाता है। तो जब वो क्या करता है, एक इधर ऐसे जाता है हम बोलते हैं एक सेकंड हो गया, वो इधर जाता है तो हम बोलते हैं दूसरा सेकंड है। इस तरीके से हम उसके रोटेशन को मानते हैं, सेकंड वगैरह को मानते हैं। और वो क्या होता है, उसके जो व्हील बैलेंसिंग व्हील है उसके क्या होता है, वाइब्रेशन के कारण होता है। और उसी तरीके से क्वार्ट्ज का क्या होता था, एक रिस्ट वॉच बनती थी, उसी में भी यही होता था कि वो भी वाइब्रेशन की वजह से वहाँ पर जो व्हील वगैरह रहता है वो घूमना स्टार्ट कर देता है, और उसके कारण जो हमारा एक सेकंड वाला जो कांटा रहता है, ये सुई रहती है, वो भी मूवमेंट करना स्टार्ट कर देती है। तो इस तरीके से ये सारे वर्क करते हैं, और उसी फेनोमेना पे हमारा सीजियम एटॉमिक क्लॉक भी वर्क करती है। सीजियम के वाइब्रेशन के कारण हम जो क्या रहता है, एक व्हील वगैरह को घूमना स्टार्ट कर देते हैं, और उसके घूमने से या उसके रेगुलेट होने से हमारा जो सेकंड का कांटा है वो भी रेगुलेट होता है, घूमता है। उस सेकंड के घूमने से एक मिनट का घूमेगा, मिनट के घूमने से घंटे का घूमेगा, और इस तरीके से हमने वहाँ पर सारी बातों को एक दूसरे से जोड़ा हुआ ये यहाँ पे बताया गया है।
आगे लिखा है जो सीजियम एटॉमिक क्लॉक होती है वो वेरी एक्यूरेट होती है। अब वेरी एक्यूरेट का मतलब भी बहुत आसान है कि जैसे वो क्या करे, कोई भी वहाँ पे एरर वगैरह नहीं देगी ज़्यादा, और जो है कोई भी हमें जो ऐसी वहाँ पे कोई भी तकनीकी या कोई भी खराबी नहीं मिलेगी, हमें एक्यूरेट मिलेगा डाटा जो भी देगी वो, है ना। और एक्यूरेट और प्रिसीजन के बारे में तो हम अभी आगे पढ़ने ही वाले हैं, ये होता क्या है। यहाँ पे देखिए अगला टॉपिक ही साथ वो ये, ये देखिए एक्यूरेसी और प्रिसीजन, इनके बारे में हम आगे चल के पढ़ेंगे ये होते क्या हैं। तो अभी के लिए थोड़ा इंतजार कर लो, अभी मैं आपको बताऊंगा तो इस टॉपिक से हम हट जाएंगे, इसलिए हम एक्यूरेसी और प्रिसीजन को आगे लेने वाले हैं और उसमें हम आपको बताऊंगा कि एक्यूरेसी और प्रिसीजन में डिफर क्या होता है। तो सीजियम एटॉमिक क्लॉक जो है क्या होती है, वेरी एक्यूरेट होती है और in principle they provide portable standard. बोल रहे हैं कि एक जो है सिद्धांत के रूप में हमें क्या कर पाते हैं, पोर्टेबल स्टैंडर्ड दे पाते हैं। और जो national standard of time interval जो होता है हमारा second as the well as जो है frequency is maintain through four caesium atomic clock. मतलब जो हमारा अभी जो हमारे नेशनल स्टैंडर्ड पर हम यूज़ कर रहे हैं caesium clock, वो हम ऐसी चार एटॉमिक क्लॉक का यूज़ कर रहे हैं, फोर एटॉमिक क्लॉक्स हैं, और उनकी वजह से क्या होते हैं हम आसानी से यदि कोई भी में कुछ खराब या तकनीक आती है तो उससे हमको क्या होता है उन चारों का यूज़ हम करते हैं, ये यहाँ पे लिखा हुआ है। Caesium atomic clock is use at जो है नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी, मतलब कि एम पी एल जिसे हम शॉर्ट में बोलते हैं, जो कि न्यू दिल्ली में है, वहाँ पे यूज़ आती है, जो कि मेंटेन करता है हमारा इंडियन स्टैंडर्ड of time, मतलब कि जो भारतीय हम जो समय लेके चल रहे हैं वो उन्हीं की वजह से कंट्रोल हो रहा है, उन्हीं में देख के हम हमारे जो भी घड़ी रहती है उनका समय मिलाते हैं। अब देखो यहाँ पे जो बात आई है अभी तो जो है इसमें क्या है हमारा जो भी भारत का समय है वो हम इससे मिला पा रहे हैं, लेकिन अब क्या हो गया कई सारी सैटेलाइट वगैरह बन चुकी हैं या फिर जो हमारी ऐसी डिजिटल वॉच बन चुकी है जो कि ऑटोमेटिक ही क्या करती हैं वो अपना स्टैंडर्ड वगैरह बना लेती हैं। लेकिन पहले के समय में ये सब कुछ नहीं था, तो वहाँ से क्या होता था कि जितनी भी घड़ियाँ बनती थी उनका सब वहाँ से हम क्या करते थे पूरा measurement कर लेते थे कि भाई इतना इतना बज रहा है, ये हो रहा है, फिर हम उन्हीं को जो है सप्लाई करते थे। इस तरीके से ये होता था पहले के समय में, वो यहाँ पे लिखा हुआ है। इन अवर कंट्री में जो एन पी एल है आपका, है ना, एन पी एल जो कि मतलब कि नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी, उसके पास जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो मेंटेनेंस करे एंड इम्प्रूवमेंट करे उस फिजिकल स्टैंडर्ड में, और इंक्लूडिंग that जो है टाइम में, मतलब कि उसमें जो है टाइम वगैरह में कोई खराबी ना हो, उसकी जो फ्रिक्वेंसी है उसमें कोई जो है खराबी वगैरह ना हो, इन सभी की उसके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और आगे क्या लिखा भैया कि नोट that, ये आप नोट कर लीजिए कि जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है जिसे हम I S T बोलते हैं शॉर्ट में, वो एक लिंक होता है to this set of atomic clock से, और the efficient caesium atomic clock are so accurate that they impart the uncertainty in the time realization as जो है प्लस माइनस इंटू में ten the power minus fifteen, that is the one part in the ten the power fifteen देखो यहाँ पे जो आपके लिए वर्ड आया है कि यार जो है प्लस माइनस और ये सब कुछ, तो देखो ये जो आपका है एरर वाले, जब अभी जो हम एरर वाला टॉपिक पढ़ेंगे उसके बाद ये समझ आपको और आसानी से आएगा कि प्लस माइनस क्यों हो रहा है इसमें, या फिर जो अनसर्टेनिटी है इसका क्या मीन है, वो हम और अच्छे से जब आगे पढ़ेंगे तब समझेंगे। लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जो आपकी एफिशिएंसी जो होता है आपकी ये सीजियम एटॉमिक क्लॉक, तो वो इतनी एक्यूरेट होती है कि यदि उनमें कोई भी अनसर्टेनिटी आएगी तो वो जो है ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगी, इतनी आएगी, मतलब कि उसमें माइनस फिफ्टीन हिस्सा आएगी। मतलब कि कैसे कि उसमें मतलब एक जो है नैनो सेकंड, या हम बोल सकते हैं कि उसमें ज़रा से ज़रा भी कोई भी एक, ए, बोल सकते हैं सेकंड वगैरह में अंतर आएगा तो वो इतना कम आएगा, या तो उससे थोड़ा ज़्यादा वगैरह मिलेगा आपको या फिर इससे कम मिलेगा। अब देखो वन इंटू में टेन दी पावर माइनस फिफ्टीन जो रहेगा कितना कम है, तो इतना कम वहाँ पे थोड़ी सी फेरबदल हो सकती है। और बोल रहे हैं कि यदि वहाँ पे टेन दी पावर फिफ्टीन है तो उसमें से एक बार हिस्सा जो होगा वो इतना वहाँ पे हमें मिल सकता है, उतनी अनसर्टेनिटी वहाँ पे मिल सकती है उसमें। अब ये मैं बोल रहा हूँ, फिर से बोल देता हूँ, ये जो आपको तभी समझ आएगा जब हम एरर वाला जो आपका आगे आने वाला उसको आसानी से पढ़ेंगे, तब आपको ये पूरा आसानी से और समझ आएगा। आगे लिखा दिस इम्प्लाइज दैट, ये हमारा क्या बोलता है कि भाई जो uncertainty gained over the time by such a device is less than a one part in ten the power fifteen, मतलब कि ये है कि वहाँ पे यदि कुछ भी हमारा जो भी टाइम वगैरह उसमें से टेन दी पावर फिफ्टीन वाला सही है तो वहाँ पे से वहाँ पे कोई एक ऐसा जो भी रहेगा वो थोड़ा सा क्या हो जाएगा, उसमें से एक बार हिस्सा जो रहेगा वो थोड़ा हमारा क्या हो सकता है, गलत हो सकता है, उसमें अनसर्टेनिटी आ सकती है, ये यहाँ पे बोला जा रहा है। और दे लूज और again no more than a thirty two micro second के बराबर। और इसमें जो है पूरे एक साल में यदि वो ऐसा होता भी है कि वहाँ से वो जो है कर पाए टेन दी पावर फिफ्टीन में से कोई एक हिस्से वहाँ पे कोई हमारा क्या कर पाए अनसर्टेनिटी दे, तो वहाँ से हमको जो अंतर मिलेगा सेकंड वगैरह में वो थर्टी टू माइक्रो सेकंड के बराबर मिलेगा पूरे साल में, और ये बहुत कम है ये बोला जा रहा है। और in view of a tremendous accuracy in the time measurement, और यदि हम ये देख के चलें कि वहाँ पे हमें जो एक्यूरेसी उसकी अच्छी चाहिए तो उसके लिए क्या लिखा है इन्होंने कि the SI unit of length has been express in time the path length, जो कि हमारी जो है light travel in a certain interval of a time. अब देखो ये जो पॉइंट आया है आपका कि यदि हम क्या कर पाएँ कि हमको जो टाइम में बहुत एक्यूरेसी चाहिए तो उसके लिए फिर हमें सीजियम एटॉमिक क्लॉक का भी यूज़ ना करके फिर हमें एक दूसरी इसकी डिफाइन करनी पड़ेगी इसको जो है टाइम को, और वो किससे होगा कि यदि हम क्या कर पाएँ कि हम जो है कर पाएँ कि एक मीटर जो हमारी लेंथ है और एक मीटर लेंथ में जो हमारा क्या होगी इतनी जो स्पीड ऑफ लाइट है टू नाइन नाइन आपकी seven nine two four five eight, इतनी जो स्पीड ऑफ लाइट हमारी जाए एक सेकंड के अंदर, तो वो जो टाइम पीरियड लग रहा है, मतलब कि एक मीटर, मतलब कि एक लाइट को एक मीटर डिस्टेंस कवर करने में जो टाइम लग रहा है उससे हम एक सेकंड बोलें, तब इसको हम और आसानी से एक्सप्रेस कर पाएंगे। ये यहाँ पे बोला गया है, इन्होंने लिखा है कि वन ओवर जो है इतना इतना वैल्यू जो कि लाइट की स्पीड है, जब वो एक मीटर इतनी स्पीड के संग जाए, जो उसको टाइम लगे वो हमारा हम एक सेकंड बोलेंगे, तो हम इसको और एक्यूरेटली बता पाएंगे। सीजियम वाले में क्या हो रहा है कि हमें वहाँ पे कुछ ना कुछ अनसर्टेनिटी वगैरह मिल रही है, जैसे कि वहाँ पे हमें 32 माइक्रो सेकेंड का एक साल में क्या हो रहा, इतना हमें गेन या लूज वगैरह मिल रहा है, है ना। लेकिन ये देखो लूज और गेन नो मोर देन, तो मतलब कि या तो हमें 32 माइक्रो सेकेंड जो है क्या मिलेगी, टाइम ज़्यादा मिल जाएगा, या 32 माइक्रो सेकेंड हमें टाइम वहाँ पे कम मिलेगा। इतना सेकेंड हमें कम ज़्यादा मिल रहा है किसमें, सीजियम वाले क्लॉक में। लेकिन यदि हम मोर एक्यूरेटली बात करें या हम ऐसी एक्यूरेसी में लाएं टाइम में, तो उसके लिए फिर आपको सीजियम वगैरह को हटा के एक दूसरी इसकी ऐसा यूनिट बनानी होगी जो कि लेंथ से आएगी। और वो कैसे आएगी कि जब हमारा एक मीटर में इतनी स्पीड ऑफ लाइट पास हो जाए, या मतलब इतनी स्पीड के संग वो चले एक मीटर में, तो उतना जो उनसे टाइम लगेगा वो एक सेकंड के बराबर होगा। ये रियल डेफिनेशन हो जाएगी उसकी टाइम की। तो ये यहाँ पे फंडा पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये जो इतना टॉपिक है वो अलग है, और ये जो ऊपर का था वो caesium atom clock के बारे में था। तो बच्चे यहाँ पे ये कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पे ये पार्ट पार्ट कहाँ से जोड़ दिया इन्होंने, ये क्या बोलते जा रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि जब हम क्या कर पाएँ, एक मीटर में इतनी स्पीड ऑफ लाइट के संग जो हमारी लाइट ट्रेवल करे और जो उसको टाइम लगे, तो वो होगा एक सेकंड के बराबर। ये हमारी एक नेक्स्ट जो है डेफिनेशन है किसकी, टाइम की, उसकी एसआई यूनिट में। और हम बात करें कि जो हमारा सीजियम एटॉमिक क्लॉक वगैरह है, तो उसमें हम फिर वाइब्रेशन वगैरह की जब बात करते हैं तो वो भी हमें एक्यूरेट आंसर देती है, मतलब कि जो हमारा सेकंड रहता है वो हमें सही सही देता है। लेकिन फिर भी उसमें क्या रह जाता है कि टेन दी पावर फिफ्टीन टाइम में से एक पार्ट उसमें से कुछ ना कुछ वहाँ पे हमारा कम या ज़्यादा हो जाता है, और जिसमें एक साल के अंदर जो हमें क्या मिलता है, जो टाइम में चेंज मिलता है वो थर्टी टू माइक्रो सेकेंड के बराबर मिलता है। अब मैंने इस बात को बहुत इसलिए बताया है क्योंकि बार बार करेंगे, क्योंकि कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं और आगे चल के ये बहुत दिक्कत वाला उनके डाउट बन जाता है, इसलिए बिल्कुल ध्यान से समझिए। ये जो हिस्सा है वो अलग है, ये जो ऊपर आया वो अलग है। अब टेबल जो 2.1 है उसमें आपको ये सारी वैल्यू वगैरह दी गई हैं, है ना, और उसको आप एक बार देख लीजिएगा। और जो time interval of the, of events that we come across in the universe जो है vary over a very wide range, जो कि आपको टेबल 2.5 में दिखेगा, है ना। बहुत आसान चीज़ें हैं। और यहाँ पे जो ये बात लिखी है वो थोड़ी सी आपने जो है ऑब्जर्व ना कर पाए होंगे, इसलिए उन्होंने लिखी है। क्या लिखी है इन्होंने कि आपको ये देखने को मिलेगा, बोल रहे हैं कि आप नोटिस करोगे कि there in interesting जो है कॉन्सिडेंट हुआ है किसके बीच में, नंबर्स के, जो कि अपेयर हो रहे हैं टेबल 2.3 में 2.5 में। कैसे कि बोल रहे हैं आप नोट करोगे कि जो आपका रेशियो रहेगा लॉन्गेस्ट और शॉर्टेस्ट जो कि लेंथ का ऑब्जेक्ट की इन आवर जो universe is about ten the power fourteen जो है हमारा टेन दी पावर फोर्टी वन आपको वहाँ पे रेशियो उसका मिलेगा। तो सिंपली यहाँ पे ये बोला जा रहा है, क्या मतलब है इसका भाई साहब, देखो इसका ये मतलब है कि यदि आपने क्या करा, जैसे कि उन्होंने सिंपली ये बोला हमसे कि आप जो है, जो हमारी क्या है शॉर्टेस्ट है और जो लॉन्गेस्ट है, यदि उन दोनों का आपस में आपने रेशियो निकाला तो जो रेशियो आपको मिलेगा वो टेन दी पावर कितना मिलेगा आपको फोर्टी वन के लगभग ही मिलने वाला, ये यहाँ पे ये, ये बोला जा रहा है आपसे, है ना। और बाकी क्या लिखा फिर जो है इंटरेस्टली इनफ जो है रेशियो ऑफ द जो है लॉन्गेस्ट एंड द शॉर्टेस्ट जो है टाइम, उसमें भी आपको टेन दी पावर फोर्टी वन का ही मिलेगा। और this number ten the power forty one का अगेन इन टेबल 2.4 में आपको मिलेगा, which list typical masses of the object और the ratio of the largest and the smaller mass of the object in the our universe about ten the power forty one का जो है स्क्वायर आप कर दोगे। तो अब ये जो है देखो कोई मतलब की बात नहीं है, सब आपको जो है कि ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड है। यदि आपने जो है पहले से देखते आ रहे होगे तो कोई मतलब नहीं है पढ़ने का, और नहीं आपने देखा हो तो यहाँ पे पढ़ लो, कोई मतलब नहीं है उसका, एक सिंपल सी लाइन है। अब अगले लेक्चर हम लेने वाले हैं आपका एक्यूरेसी और प्रिसीजन वगैरह को। और देखिए इस वाले लेक्चर में यदि आपको कोई भी ऐसे डाउट गया होगा तो वो डाउट आपका इसलिए गया होगा क्योंकि आपको जो है कुछ चीज़ें ट्वेल्थ में भी पढ़नी है जाके, इसलिए उनको जो है अभी आपको थोड़ा समझ नहीं आया होगा, या फिर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि आपका एक्यूरेसी या फिर आपकी अनसर्टेनिटी वगैरह वो हम आगे पढ़ेंगे, इसलिए भी आपको थोड़ा सा डाउट वहाँ पर चला गया होगा। बाकी इसमें कुछ भी नहीं था ऐसा जो कि आपको ना समझ आए, और इस लेक्चर में जो है आपके लिए इतना ही था। बाकी अब अगले लेक्चर में हम ले लेंगे आपका 2.6 टॉपिक, जिसमें हमें पढ़ेंगे कि एक्यूरेसी प्रिसीजन क्या होता है किसी भी इंस्ट्रूमेंट में, और ये एरर का क्या फंडा रहता है किसी भी इंस्ट्रूमेंट में जब हम मेजर करते हैं। तो ये सब बातें हम करेंगे अगले लेक्चर में। इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। यदि आपने पूरा देख लिया तो please thank you very much और लाइक करके जरूर जाइएगा। All the very best.